आज मैं kachori की ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी फ्रेंड्स कि आपकी kachori बनेंगी एकदम फूली फूली, क्रिस्पी और खस्ता, वो भी गेहूं के आटे से। अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो आपकी kachori बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेगी। आप खुद ही देख सकते हैं कि कितनी खस्ता kachori है। तो फिर चलिए बनाते हैं आज ये khasta kachori, वो भी गेहूं के आटे की। Hello friends, मैं हूं Geeta और आपका स्वागत है Spicy Paakshala में। मैंने यहाँ पे लिया है दो cup गेहूं का आटा और उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा namak और थोड़ा सा ajvain क्रश करके डालेंगे और डालूंगी यहाँ पर मोयन, यानी पाँच चम्मच घी डाला है मैंने। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप तेल का यूज़ मत करना, आप desi ghee डालना, उससे कचौड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनेंगी। तो मैं क्या करती हूँ कि दोनों हाथों से इस तरह से स्क्रब करती हूँ हाथों में, जिससे पूरे आटे में अच्छे से मोयन लग जाता है। जैसे ही आप आटा का इस तरह से मुट्ठी में बांधोगे ना, बंध जाएगा, तब आप समझ जाइए कि आपका जो मोयन है बहुत अच्छे से लग चुका है। फ्रेंड्स मोयन बहुत अच्छे से लगाना, वरना कचौड़ियाँ खस्ता नहीं बनेंगी। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटे को गूंथ लेंगे। एक बात का और ध्यान रखना है कि kachori का जो आटा लगता है ना, वो थोड़ा सॉफ्ट लगता है, नरम लगता है। मैंने आटा लगा लिया है और इसे लगाने के लिए मुझे यहाँ पे एक से सवा cup पानी लग चुका है। जिस cup से मैंने आटा नापा था उसी cup से मुझे लगा है यहाँ पे सवा cup पानी। और आटे की ये कचौड़ियाँ आपके फटे नहीं, क्रिस्पी बने, उसके लिए आपको एक काम और करना है कि इस आटे को अब दस मिनट तक अच्छे से मलना है, जिससे क्या होगा कि आटे में एक लचक आ जाएगी, आटा बहुत लचीला हो जाएगा, आपकी जो कचौड़ियाँ वो बिल्कुल भी फटेगी नहीं। तो मैंने दस मिनट तक अच्छे से आटे को मल लिया है और अब मैं इसे रेस्ट पे छोड़ दूंगी ढककर आधे घंटे के लिए। जब तक आटा रेस्ट कर रहा है तब तक हम एक aloo ka masala बना लेते हैं इसकी स्टफिंग के लिए। एक कढ़ाई में मैंने ले लिया है आधा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच साबुत धनिया, आधा छोटा चम्मच सौंफ, थोड़ी सी kali mirch, दो साबुत लाल मिर्ची। और अभी गैस की आंच को एकदम लो पर रखेंगे और धीरे-धीरे इन सारे मसालों को रोस्ट करेंगे जब तक कि मसालों में से एक भीगी भीगी खुशबू नहीं आ जाए। अगर आप इस तरह से मसालों को रोस्ट करके फिर आलू के मसाले में डालते हैं तो जो aloo ka masala है बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। फ्रेंड्स मसालों में से बहुत अच्छी खुशबू आनी शुरू हो गई है, मसाला अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो मैं गैस के फ्लेम को कर दूंगी ऑफ और इन मसालों को निकालूंगी एक प्लेट में ताकि ये ठंडे हो जाए। उसके बाद मैं इन्हें दरदरा कूट लूंगी। और अब मसाला बनाने के लिए मैं सबसे पहले बॉयल आलू को इस तरह से कद्दूकस कर लूंगी, जिससे कि इसकी जो गुठलियां हैं वो पूरी तरह से खत्म हो जाए। अगर आप medium size के आलू ले रहे हैं तो दो या तीन इनफ होगा, पर मैंने जो आलू लिए हैं वो थोड़े छोटे हैं, इसलिए मैंने पाँच छह आलू लिया है। अब मैंने कढ़ाई में डाल दिया ऑयल। मैं यहाँ पे डाला है सरसों का तेल। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं उससे बना सकते हैं। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ी सी हींग और फिर ऐड कर दूंगी इसमें जीरा और थोड़ी सी दरदरी कुटी साबुत धनिया। इससे इस मसाले में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब ऐड कर दूंगी एक चम्मच बेसन। तो अभी ये जो सारी cooking है एकदम लो आंच पर होगी फ्रेंड्स। गैस की आंच को बिल्कुल भी तेज मत करना, नहीं तो सारे मसाले जल जाएंगे। और अब बेसन को तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से एक अच्छा सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता, जो बेसन का कच्चापन है ना वो खत्म नहीं हो जाता। और अब इसमें ऐड कर दूंगी बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, एक दो सेकंड के लिए इसे भून लेंगे। और अब ऐड कर दूंगी कद्दूकस किया हुआ आलू। और अब आलू को अच्छे से मिला लूंगी मसाले के साथ में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आलू को हमें अच्छे से भूनना है जिससे कि आलू का जितना भी मॉइस्चर है ना वो खत्म हो जाए। और अब ऐड कर दूंगी एक चम्मच अमचूर पाउडर। और अब ऐड कर दूंगी वो मसाला जो हमने अभी रोस्ट किया था, तो उसे मैंने दरदरा कूट लिया है, उसे भी ऐड कर दूंगी। और अब ऐड कर दूंगी नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम ज्यादा रख सकते हैं, बट थोड़ा सा कम ही रखना क्योंकि ये फ्राई चीज है, हमने आटे में भी नमक डाला है। तो कचौड़ी का जो मसाला है वो थोड़ा तीखा चटपटा होना चाहिए, तभी जाके जो कचौड़ी है बहुत अच्छी लगती है खाने में, क्योंकि आटे में सिर्फ नमक होता है और कोई फ्लेवर नहीं होता उसमें। और अब मसाले के साथ में आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से भूनूंगी जिससे कि इसका जितना भी मॉइस्चर है वो खत्म हो जाए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आलू का जो मसाला है वो कढ़ाई से एकदम अलग हो रहा है, वो सेपरेट हो रहा है, उसकी तली में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। इसका मतलब है जितना भी आलू का मॉइस्चर था वो खत्म हो चुका है। और अब मैं कर दूंगी गैस की फ्लेम को ऑफ और इस आलू के मसाले को निकाल लूंगी एक बर्तन में और अच्छे से ठंडा कर लूंगी। कम से कम 10 से 15 मिनट लगेंगे इसको ठंडा होने में अच्छे से। तो मैं तो यहाँ पंखे में ठंडा कर रही हूँ। मसाले में इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना कि मेरे मुंह में तो अभी से ही पानी आ रहा है। तो मसाला जो है अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो मैं सबसे पहले इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लूंगी जिससे कचौड़ियों को बांधने में आसानी हो। बस थोड़ा सा आलू लूंगी और इस तरह से ये छोटे-छोटे बॉल्स बना के तैयार कर लूंगी। तो बॉल्स बन के तैयार हो चुके हैं। और फ्रेंड्स अब आटे को देखिए कितना सॉफ्ट और कितने अच्छे से ढल चुका है। इसकी जो कचौड़ियां हैं बहुत अच्छी बनेंगी, बहुत सॉफ्ट हो चुका है आटा। तो आप इसकी लचक देख रहे हैं, जब हम इसे खींच रहे हैं तो ये खींचता ही जा रहा है, टूट नहीं रहा है जल्दी से। और अब बस इसकी छोटी-छोटी लोइयां तैयार कर लेंगे। और अब एक लोई लूंगी और इसकी जो साइड्स है ना वहां से इसे पतला करना शुरू करेंगे। बीच में थोड़ा सा मोटा रखेंगे और साइड से पतला करते जाएंगे और एक कटोरी का शेप दे देंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने साइडों से पतला करा है और बीच से थोड़ा मोटा रखा है। और अब एक बॉल को रखेंगे पेड़े के अंदर और इस तरह से अंगूठा की हेल्प से इसे मसाले को अंदर दबाएंगे और ये दोनों उंगलियों से इस तरह से ऊपर उठाएंगे, जिस तरह से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इस तरह से मसाला भरेंगे, जिससे क्या होगा कि इसमें बिल्कुल भी स्क्रैचेस नहीं आएंगी और बिल्कुल प्लेन होके ये बंध जाएगा कचौड़ी। पेड़े की जो किनोरियां हैं वो अंगूठे और इंडेक्स फिंगर से ऐसे ऊपर उठाते जाएंगे, जिससे ये खुद से ही बंध जाएगा। इसका मुंह जो है वो बंद हो जाएगा और बिल्कुल भी स्क्रैचेस नहीं आएंगी। आप देख पा रहे हैं कितना स्मूथ और कितना अच्छे से बंध चुका है। और जो भी एक्स्ट्रा आटा होगा उसे निकाल देंगे। और अब इसमें इस तरह से प्रेस करेंगे, हाथ में रखेंगे और कचौरी के बीच में हाथ, दूसरा हाथ रखकर इस तरह से प्रेस कर देंगे। इससे क्या होगा कि मसाला पूरे कचौड़ी में अच्छे से फैल जाएगा।
आप देख सकते हैं कितनी अच्छी और कितनी सुंदर Kachori बनी है। इसमें बिल्कुल भी निशान नहीं है जोड़ने का। इस तरह से ही सारी कचौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब आती है फ्राई करने की बारी। तो यहाँ पर भी एक बात का ध्यान रखना है कि तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और बिल्कुल भी ठंडा नहीं होना चाहिए। तेल गर्म होगा पर बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। जैसे हम Kachori डालेंगे तो तेल में से छोटी छोटी बबल्स आनी चाहिए, बस इतना गर्म होना चाहिए तेल। अगर ज़्यादा गर्म तेल में आपने कचौड़ियाँ डाल दी तो कचौड़ियाँ रह जाएंगी कच्ची, ऊपर से जल्दी से क्रिस्पी हो जाएगा और अंदर से हो जाएंगी कच्ची। तो इस बात का बहुत ध्यान रखना है। तो मैं कचौड़ियों को फ्राई करूंगी एकदम लो आंच पर। जैसे ही थोड़ा सा ये ऊपर से टाइट हो जाएंगी तब मैं इसे लो टू मीडियम पे कर दूंगी। तो लो आंच में फ्राई करने में आपको 20 से 25 मिनट लग जाएंगे। आप देख सकते हैं कचौड़ियों का जो कलर है एकदम ब्राउन हो चुका है, ऊपर से अच्छी सी गोल्डन कलर की लेयर्स आ गई है। तो कचौड़ियाँ अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब मैं इनको निकाल लूंगी। अब मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कि कितनी खस्ता और कितनी क्रिस्पी Kachori बनी है। तो फ्रेंड्स, Kachori की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर देना और इसी तरह की नई नई रेसिपीज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स। बनाओ खाओ मस्त रहो। और।